तो क्लास टेन की इंग्लिश के कंप्लीट होने के बाद हम लोग आ चुके हैं क्लास टेन की साइंस के एक वीडियो के अंदर पूरे सिलेबस को कंप्लीट करने वाली सीरीज पे। और अगर तुम्हें लग रहा है कि यार इसके व्यूज़ नहीं है, यार इसके सब्सक्राइबर, ये क्या बताएगा, तुम हाफ वीडियो तक रुकना, सिर्फ हाफ वीडियो तक, तुम्हें पता चल जाएगा कि यार अगर ये चैनल मुझे पहले मिल गया होता ना तो मेरे वो जो तीन सौ रुपये, सात सौ रुपये पता नहीं कहाँ कहाँ भीख मांग के यार लोगों ने मेरे से ले लिए, सब बर्बाद हो गए तुम्हारे। अंकल आंटी इसने ना सच्ची में पूरे साल ना पैसा बर्बाद कर दिया अगर कुछ भी ऐसी फालतू चीज़ें ली है, क्योंकि आज के इस वीडियो में तुम्हें क्या क्या मिलने वाला है ना तुम रियलाइज़ नहीं कर सकते। मत डांटना इसको, हो जाता है गलती, नहीं मिलता चैनल, बट हाफ वीडियो जैसी कंप्लीट होगी ना तुम्हें समझ में आ जाएगा कि एक्चुअल में ये बंदे की इंपॉर्टेंस एक्चुअल में क्या है। और तुम लोग इस दुनिया के सबसे ज़्यादा लकी स्टूडेंट हो क्योंकि तुमने इस वीडियो पे क्लिक करा है। बेटा तेरे हाथ में कमेंट बॉक्स है, तू कुछ भी लिख सकता है, लेकिन तू लिख नहीं पाएगा कुछ बुरा, सच बता रहा हूँ, क्योंकि तुम्हें क्या क्या मिलने वाला तुम पहले देखो। चलो स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को बिना टाइम वेस्ट करें। तो हम आ चुके हैं अपनी मेन शीट पे, बट यहाँ पर हम एक एक चीज़ को आराम से कंप्लीट करेंगे क्योंकि इसके बाद तुम्हें कहीं जाना ना पड़े। इस सिलेबस को भी देखेंगे, आपके ब्लूप्रिंट को देखेंगे, आपके मार्क डिस्ट्रीब्यूशन, सब चीज़ों को एंड करते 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 तभी तो ये कंप्लीट वीडियो है यार साइंस की, ठीक है। तो शुरुआत करते हैं सबसे पहले आपके डिलीटेड सिलेबस से। तो डिलीट क्या हो चुका है वही लिखा है, जो आने वाला वो नहीं लिखा, टाइम वेस्ट होता है उसके अंदर। चैप्टर फाइव पूरा डिलीट हो चुका है। चैप्टर नाइन में एवोल्यूशन वाला पार्ट डिलीट है। चैप्टर इलेवन में सनराइज और सनसेट वाला पार्ट आपका पूरा डिलीट हो चुका है। चैप्टर थर्टीन मोटर और जनरेटर वाला पार्ट आपका डिलीट हो चुका है। चैप्टर फोर्टीन पूरा डिलीट है। चैप्टर फिफ्टीन भी आपका जो है यहाँ पे पूरा डिलीट है। और इसके साथ तुम्हारा पूरा सिलेबस जो है वो कंप्लीट हो गया। सिंपल था यार, इतना ही होता है, दस दस मिनट की वीडियो खींचते हैं सिलेबस में। इसके बाद अब देखो तुम्हारा पेपर किस टाइप का बना है इस बार। एमसीक्यू टाइप के क्वेश्चन आपके इस बार ही ना थोड़े से ज़्यादा मात्रा के अंदर हैं, और एमसीक्यू वाले नॉर्मल क्वेश्चन नहीं है। नॉर्मल क्वेश्चन सोचना भी मत क्योंकि इसके अंदर तुम्हें घुमा करके बहुत क्वेश्चन पूछे गए हैं। ट्वेंटी मार्क के वेटेज रखते हैं तुम्हारा सेक्शन ए जो कि एमसीक्यू पूरा बेस है। सेक्शन बी है आपका वेरी शॉर्ट वाला जिसके अंदर तुम्हारे दो दो मार्क के क्वेश्चन है, छः क्वेश्चन आएंगे, बारह मार्क्स तुम्हें मिलेंगे अगर तुम पूरे करते हो। सेक्शन सी आपका इजी सेक्शन है, हम्म, शॉर्ट आंसर वाला इजी सेक्शन है, इक्कीस मार्क के हैं। आप एनसीईआरटी एनसीईआरटी से आराम से सॉल्व कर जाओगे, इक्कीस मार्क्स तो तुम्हारे कहीं नहीं गए अगर तुमने एनसीईआरटी पूरी कंप्लीट कर रखी है। बताऊंगा एक एक चीज़ बताएंगे, लेकिन अभी यहाँ पे सुनते चलो बस, ठीक है। सेक्शन डी है आपका जो कि फिफ्टीन मार्क की वेटेज रखता है। सेक्शन ई है आपका ट्वेल्व मार्क की वेटेज जो कि ये तो बहुत घुमाने वाला है, ठीक है, केस बेस्ड वाला बहुत है, लेकिन इसको मैं समझा दूंगा कैसे करना है तुम्हें। अभी इतना समझ जाओ कि इस तरीके से तुम्हारा पूरा का पूरा एट्टी मार्क का जो है पेपर बन करके आएगा। अब देखो कंप्लीट कैसे करना है। तुम लोग यहाँ पे सोच रहे होगे कि पहले मैं एक काम करूंगा, ठीक है, वीडियो देख लूंगा, जो भी लेक्चर वाले वीडियो है उनको देखना स्टार्ट कर दूंगा, उसके बाद एक एनसीईआरटी बुक है उसको लगाना शुरू कर दूंगा, हाँ ठीक है ठीक है करते रहना, ठीक है। उस-, उसके बाद लखमीर सिंह आती है ना, जो मेरी रेफरेंस की लखमीर सिंह है, उसको लगाना शुरू कर दूंगा। फिर वाईटी से इंपॉर्टेंट मतलब यूट्यूब से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखूंगा, फिर आराम से रिवाइज मारूंगा, सैम्पल पेपर सॉल्व करूंगा, तब पेपर देने जाऊंगा। ये पूरा का पूरा तरीका गलत है, पूरा का पूरा टर्म तुम्हारी पूरी गलत है, ऐसा करना भी मत, सोचना भी मत बेटा।
कि वीडियो देख करके, लेक्चर देख करके, एनसीईआरटी बुक को पूरा पढ़ करके, फिर लखमीर सिंह पूरी करके, फिर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देख करके, सैंपल पेपर सॉल्व करके, पूरा टाइम वेस्ट हो जाएगा तुम्हारा। इस तरीके से तुम्हें बिल्कुल नहीं करना, ये बिल्कुल गलत तरीका है। अगर तुम ये करने की सोच रहे हो तो ऐसे मत करना। तुम्हें एक्चुअल में करना क्या है उसको जानो। तुम्हें सबसे पहले यहाँ पे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करना है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मार्केट में इतने सारे हैं ना, सबको ही दिए जा रहा है, सबको ही कह रहा है कि ये छप कर के आएगा पेपर में, चार क्वेश्चन कर लो, ये चार क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, उनके चक्कर में मत फंसना। दूसरी बात, लाइव चल रहे होंगे मत देखना लाइव, किसी का भी लाइव मत देखो। प्रैक्टिस पेपर सॉल्व कराए जा रहे हैं मत देखना, बिल्कुल मत देखना, क्योंकि लाइव के अंदर क्या होता है ना, तुम लोग सोचते हो कि यार वो बंदा चार क्वेश्चन बता रहा होगा वो भी इंपॉर्टेंट है। लाइव के अंदर सबसे बड़ी दिक्कत है, hello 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 दोस्तों, हाँ ठीक है ठीक है यार, देखो तुम लाइक नहीं कर रहे हो यार, तुम लाइक नहीं करोगे मैं आगे नहीं बढ़ूंगा क्वेश्चन में। ये क्या है भाई, तू पढ़ाने आया ना, तेरे को चार लोग देखे चालीस लोग देखे, पसंद आए तो लाइक कर देंगे, लेकिन तुम्हारा टाइम वेस्ट होगा। लाइव बिल्कुल अटेंड मत करना। लाइव जब तुम्हारा रिकॉर्डेड बन जाए तब जा करके देखना, वरना उसकी बकवास सुननी होगी। कल मैंने, कल तो मैं वहाँ पे गया था, क्यों गया था भाई, तू हमें क्यों बता रहे हो, अभी हमारे पास टाइम नहीं है। तो लाइव मत देखना, प्रैक्टिस पेपर मत सॉल्व करना, मतलब देखना मत सॉल्व करते, तुम खुद सॉल्व करना, वो बात की बात है, कैसे मैं बताऊंगा, लेकिन देखना मत, उसमें भी टाइम्स आता है भाई। कोई क्वेश्चन नहीं छपते प्रैक्टिस पेपर में से, कुछ नहीं छपता, तुम्हें लिखवा के दे रहा हूँ, साइन करके कहीं करवा लो। प्रैक्टिस पेपर में से एक भी क्वेश्चन नहीं आएगा, एक भी क्वेश्चन। तो इस चीज़ को मानो। सबसे पहले तुम्हें इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखना है, जो कि तुम्हें डिस्क्रिप्शन में एक वीडियो का लिंक मिलेगा, एक्यूरेट वीडियो भाई तुम्हारी आज तक चेंज नहीं हुई, पिछले साल के बच्चों ने भी उससे करा था, पिछले के पिछले साल के बच्चों ने भी करा था, और इस साल के बच्चे भी उसी को करेंगे, क्योंकि वो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैंने तुम्हारे प्रीवियस ईयर में से छांट करके निकाले थे। इस वीडियो के बात करना, अभी पहले पूरा सुन लो, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन तुम सिर्फ नीचे डिस्क्रिप्शन वाला सबसे पहला लिंक होगा, फ्री ऑफ कॉस्ट का लिंक है बेटा, उसको करना होगा। दूसरा नोट्स, अबे यार नोट्स कहाँ से भाई, किसके करूँ नोट्स, किसी के मत करना तुम, सुनो मेरी बात, नोट्स किसी के मत करना, बताऊंगा कैसे करना है। सबसे पहली बात, नोट्स तुम्हें वही करने हैं जिसके अंदर तुम्हारी ईजी एक्सप्लेनेशन हो, ईजी थ्योरी हो, एग्जाम्पल तुम्हें उसमें ऐड करे गए हों, और एक्टिविटी, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और तुम्हारे जो इन टेक्स्ट में प्रीवियस ईयर में ऐड होकर के जो नोट्स हैं उन्हीं नोट्स को करना। कहाँ से मिलेंगे मैं तुम्हें बताता हूँ। यहाँ पर देख रहे हो, ये नोट्स तुम्हारे एक्चुअल में बहुत इंपॉर्टेंट नोट्स हैं। इन नोट्स को डाउनलोड कर लेना, नीचे डिस्क्रिप्शन में तुम्हें सारे नोट्स मिल जाएंगे। अभी रुक जाओ, अभी भागा तो फिर देख लेना, पाप लगेगा बहुत भयंकर, पेपर अच्छा नहीं जाएगा। अभी रुक जाओ, सुन लो पहले पूरी बात। तुम्हें ये नोट्स के अंदर क्या क्या चीज़ें मिल जाएंगी। सबसे पहले इजी वे के अंदर तुम्हारी सारी की सारी थ्योरी सॉल्व है, देख रहे हो ना इस समय। यहाँ पर जैसे स्मॉल इंटेस्टाइन के बारे में पूछा गया, एक एक टॉपिक के ऊपर ना बहुत ही छोटी छोटी पॉइंट बना करके एक्सप्लेनेशन है। अगर तुम्हारे एग्जाम के अंदर क्वेश्चन आ जाता है तो तुम्हें दिक्कत नहीं आएगी कि यार एनसीईआरटी के अंदर तो पूरा एक लाइन में खचड़ा मार देते हैं, इसमें क्या पॉइंट बना करके लिखा हुआ है, तुम बनाना सीख जाओगे कि मुझको आंसर भी कैसे लिखना है। इसी के बीच में तुम्हारे प्रीवियस ईयर भी क्वेश्चन है जो कि रिपीट हो चुके हैं, ब्लू बॉक्स, इंटेक्स्ट, एक्टिविटी वाले टाइप के क्वेश्चन है। इसके एंड में तुम्हें यहाँ पे जो लास्ट वाले क्वेश्चन नहीं होते एक्सरसाइज वाले क्वेश्चन साइंस के अंदर, उसके सारे के सारे सिर्फ इंपॉर्टेंट वाले क्वेश्चन वो इंक्लूड है। तो इसको भी तुम लोग कर लेना। नीचे डिस्क्रिप्शन में तुम्हें लिंक मिलेगा पीडीएफ का, जा करके बाय वो बाय कह रहा हूँ, वही बात है ना, बाय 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 करते फ्री के लेक्चर हैं, उनको डाउनलोड कर लेना। ये अमन धतरवाल के हैं बट बेस्ट हैं भाई, दोस्त है अपने, सब दोस्त हैं, कोई टेंशन की बात नहीं है। तुम्हें फ्री में मिल रहा है ना, तुम अपना इस पर ध्यान दो, ठीक है, दोस्त है भाई अपना। उसके बाद प्रीवियस फाइव ईयर क्वेश्चन, अबे यार भाई प्रीवियस फाइव ईयर क्वेश्चन कहाँ से करूँगा, मत करना, मैं मना कर रहा हूँ इसको करने को, तुम्हारे पास नहीं है ना कोई। अगर तुमने शिवदास की किताब आती थी, अगर नहीं खरीदा है, मत दिक्कत लो, क्यों दिक्कत ले रहे हो, मैं हूं ना, किसका है ये तुमको इंतजार, सॉरी। तो यहाँ पे प्रीवियस फाइव ईयर क्वेश्चन कहाँ से करोगे, कुछ नहीं करने की जरूरत है, जो मैंने ऊपर दिया है ना इसके अंदर तुम्हारे प्रीवियस ईयर इंक्लूड है, तुम्हें बाहर से कुछ करने की जरूरत नहीं है, प्रीवियस ईयर सब कुछ इंक्लूड है, जो जो इंपॉर्टेंट है वो सबका सब इसके अंदर इंक्लूड है। अगर तुम्हें प्रीवियस ईयर मिल जाते हैं या फिर तुमने खरीद रखा है तो ठीक है, नहीं तो परेशान होने की, दुखी होने की, रोने पीटने की ज़रूरत नहीं है। अब इसके बाद तुम्हें लेक्चर नहीं देखने, तुम्हें वन शॉट देखने बाबू। वन शॉट लेक्चर देखोगे, वन शॉट किसका देखोगे, जो कि सबसे शॉर्ट और सबसे ईजी वे के अंदर जो समझा रहा होगा। जो बंदा लंबा खींच रहा है, जो बंदा आने के बाद लेक्चर के अंदर ना बकवास कर रहा है, नाच गाना दिखा रहा है अपना ना, मत देखना भाई, वो टाइम वेस्ट कर रहा है, वो कूल बनने के चक्कर में नहीं तुम पिट जाओगे। मम्मी पापा अगर बैठ करके देख रहे हैं क्यों नाच रहे हैं टीचर, मैं इसलिए कह रहा हूँ ऐसे बंदे का जो पढ़ाई पे फोकस करके तुम्हें एग्जाम, वो जो एग्जाम की इंपॉर्टेंस समझे, जो एग्जाम की इंपॉर्टेंस नहीं समझ रहा ना वो टीचर तुम्हें उसको लेने देना नहीं तुमसे। फिर एग्जाम की इंपॉर्टेंस समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो वन शॉट लेक्चर तुम्हें बहुत मिलेंगे, मैं किसी एक का नाम नहीं लूँगा क्योंकि बहुत अच्छे अच्छे लेक्चर हैं, बट जो एग्जाम की इंपॉर्टेंस समझे सिर्फ उसी का देखना, क्योंकि वही सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और वही तुम्हारा बेड़ा पार लगा सकता है। अब रिवाइज कैसे करोगे? अरे यार भाई रिवाइज में दिक्कत आती, भाई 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 कुछ करो यार, कुछ मत करो। माइंड मैप तुम्हें नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे लिंक। अबे यार तू क्या है, मेरे को पहले मिला होता ना मैं तेरे को गले लगा लेता मेरे भाई। हाँ लगा लेते भाई, लेकिन पहले तुमने ढूंढा नहीं ना। <laughs> अब टेंशन मत लो, तीन सौ रुपये, चार सौ रुपये, पाँच सौ रुपये जहाँ भी गए गए, अब छोड़ जाओ, भूल जाओ, भगवान है तुम्हारे साथ, ठीक है, मिल जाएंगे वापस। माइंड मैप तुम्हें डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, इससे तुम्हें रिवाइज करना शुरू करना है, क्योंकि अगर तुम यहाँ पे सोचे कि मैं पूरे नोट्स को उठा करके देखूंगा रिवीजन के टाइम पे, भाई कोई फायदा नहीं है, फिर पेपर क्या देने जा रहे हो तुम, तुमने फिर वही बात है, तुम स्टार्ट करने जा रहे हो सिलेबस को, ऐसा लगेगा। तो माइंड मैप तुम्हें मिल जाएंगे, वो माइंड मैप को ना तुम ध्यान से देख लेना। जैसे मान लो लिखा हुआ है, ठीक है, अब उसके अंदर तुम्हारा एक्सप्लेनेशन पूरी नहीं दी होती, सिर्फ लिखा होता है जैसे टॉपिक है उसके कितने पार्ट होते हैं, क्या क्या पार्ट के अंदर छोटा छोटा दो दो लाइन के अंदर तुम्हें समझा रखा है। तो यहाँ पर तुम्हें अगर पूरे चैप्टर कंप्लीट हो रखा है तो माइंड मैप से तुम रिवाइज कर लोगे और एग्जाम टाइम में तुम्हें बहुत काम आएगा कि एक पेज के अंदर कम से कम मेरा पूरा चैप्टर कंप्लीट है, इतना मेरे को समझ में आता है। अब आता है तुम्हारा सैम्पल पेपर तुम्हें सॉल्व करना है। सैम्पल पेपर, यार भाई मैंने सैम्पल पेपर नहीं खरीदा। अरे तू क्यों खरीद रहे हो, नीचे डिस्क्रिप्शन में तुम्हें तीस, तीस मतलब थर्टी फ्री ऑफ कॉस्ट के सैम्पल पेपर विद आंसर, मिल रहे हैं, तुम जा करके ले सकते हो। फ्री है भाई, फ्री, कितनी बार, अच्छा ले नहीं, तुम ले लो, ले लो, क्योंकि फ्री है यार, तुम ले लो। तीस सैंपल पेपर हैं, लेकिन मिनिमम नौ लगाने की कोशिश करना, क्योंकि ज़्यादा लगाओगे ज़्यादा फंसोगे, ज़्यादा टाइम नहीं है तुम्हारे पास। तो मिनिमम नौ, आठ, सात, पाँच जो भी है तुम्हारी मर्जी है, तुम लगा सकते हो। लेकिन फ्री ऑफ कॉस्ट क्या है, मन करे तो ज़्यादा लगाओ, मन ना करे तो मत लगाओ, तुम्हारी मर्जी है। तुम्हें डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा उस पीडीएफ का, जहाँ पर तुम्हारे सारे के सारे जो है सैंपल पेपर मौजूद हैं। अब अगला क्या है तुम्हारा, अब रिवाइज कैसे मारोगे? ओह सॉरी, ये तो मैंने बता दिया था, ठीक है। लेकिन नीचे एक और पार्ट लिखा हुआ है, ध्यान से देखो, अभी गया नहीं है तुम, ठीक है। ये यार हिल क्यों रहा है, हाँ भैया, ये न्यूमेरिकल वाले चैप्टर को समझ के जाना, ये बात काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इस चीज़ का ध्यान देना। जो जो न्यूमेरिकल वाले चैप्टर, इलेक्ट्रिसिटी चैप्टर हो गया आपका, एक हो गया आपका केमिकल रिएक्शन या फिर मेटल वाले चैप्टर के अंदर जो वैलेंसीज होती है, इन सब के जो चैप्टर्स होते हैं ना आपके, लाइट वाला चैप्टर हो गया, इस चैप्टर को समझ करके जाना। ये मत सोचना कि मैं इसके अंदर क्वेश्चन कर लूँगा दो चार तो मेरा हो जाएगा, नहीं। अगर तुमने इनको समझ करके गए ना, अगर टीचर अच्छा मिला ना तुम्हें, तो तुम समझ जाओ कि तुम, तुम तो फिर लेजेंड हो। अगर ये चैप्टर तुम्हें नहीं समझ में आ रहा किसी टीचर से ना, तो समझ जाओ टीचर की गलती, तुम्हारी गलती नहीं है। तो एक ऐसे टीचर से पढ़ लो ये चैप्टर्स जो कि न्यूमेरिकल वाले हैं, और उनको समझ करके जाना। ये याद वाले चैप्टर है ही नहीं, इनके अंदर, अंदर तुम सोचो कि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन तो मिल गया, अब मैं इनके कर लूँगा। बेटा तो को एक बार समझना पड़ेगा, वरना क्वेश्चन किस तरीके से पूछ लिया जाए, लिखा वही होगा, समझ नहीं पाओगे, क्योंकि तुमने याद वही किया था, ठीक है। तो इतना समझो तुम कि न्यूमेरिकल वाले चैप्टर को अच्छे से समझ करके जाना, और फॉर्मूला मिनिमम तुम्हें यहाँ पे तीन बार लिखना है। हम्म, हर एक जो भी न्यूमेरिकल वाले चैप्टर है, चाहे वो इलेक्ट्रिसिटी हो, चाहे वो लाइट हो, चाहे वो आपका magnetic effect of electric current हो, जो भी चैप्टर है, इनके जितने फॉर्मूलेज हैं तुम्हें यहाँ पे कम से कम मिनिमम तीन बार ही लिख लेना है बिना देखे। देख करके तुम दो बारी लिखो, तीन बारी बिना देखे लिखो, इतना कर दिया तुम्हें फॉर्मूले के भी मार्क्स मिलते हैं, इस चीज़ का तुम्हें ध्यान देना है। अब लास्ट में तुम्हें क्या करना है, सब चीज़ों का कंक्लूजन बता देता हूँ। प्रो टिप है तुम्हारी, कुछ भी मान सकते हो इसको, जो लास्ट में तुम्हारी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ज़्यादा भटकना नहीं है, हम्म, ज़्यादा भटकोगे तो भटकते रह जाओगे, ज़्यादा नहीं भटकना। अब तुम यहाँ पे सोचो मेरे को यहाँ से मिल गया, अभी तो यार दूसरा बंदा वीडियो डालेगा ना, मैं उसको भी जा करके देखूंगा। अगर तुम उसका देख रहे हो तो उसी का देखो, एक बंदे पे रिलाय कर जाओ मेरे भाई, एक बंदे पे रिलाय कर जाओ, क्योंकि यहाँ पे लाखों नहीं करोड़ों में लेक्चर डालेंगे, साइंस के तो भी करोड़ों में लेक्चर डालेंगे, लेकिन चुनिंदा अगर तुमने उन बंदों को पकड़ लिया ना जो तुम्हें लेजेंड बना देंगे, तो तुम राजा हो। नहीं तो फिर देखो तुम अपना टाइम वेस्ट कर जाओगे, साइंस का पेपर दे करके आओगे, दुखी होकर के आओगे, कहोगे कि तुम उसको कुछ नहीं उखाड़ सकते, वो अगले साल फिर बच्चे को पकड़ेगा। एक देखो अपडेट वाला चैनल है भाई, इतने बड़े अंकल हो चुके हैं, उनके बच्चे भी देखो यार, वो अपडेट खुद लेने लायक बच्चा है, अपने बच्चों को समझ करके वो नहीं बताते, क्योंकि उनको लेना देना नहीं तुमसे, तुम जाओ भाड़ में, वो ये सोचते हैं। अभी अपडेट लिखो, cbse latest news लिखो, तुम्हारे सामने आएंगे चैनल। उन अंकल को तुमसे लेना देना है नहीं है लेना देना, उनको तुमसे, किसी को तुमसे प्यार नहीं है। समझो मेरी बात को बहुत। मैं, मैं अब मैं सोचो कि मैं भी भाई देखो, मैं क्या बोलूँ, ठीक है। तो समझ जाओ, ज़्यादा भटकना नहीं है, सिर्फ सिंपल सिंपल सा यहाँ पे तुम्हें फोकस रहना है। दूसरा, डर को ख़त्म कर दो, अपने मन में डर मत रखना। जितना ज़्यादा डरोगे उतना ज़्यादा लूटे जाओगे बेटा। अगर तुम यहाँ पे डर रहे हो कि मेरा भाई मेरा कुछ भी कंप्लीट नहीं, मैं कैसे करूँ, तुम्हें आज के इस वीडियो में मैं तुम्हें 8000 का एक ऐसा क्वेश्चन दे रहा हूँ बैंक, जिसको तुम ले सकते हो। अगर तुमने 8000 के इस क्वेश्चन बैंक को लिया तो ही तुम यहाँ पे पास होगे, इसी में से क्वेश्चन बन करके आएगा। अगर तू एक बार ही फेल हो गया तो फिर कैसे होगा, ये बोल करके तुम्हें बेच दिया जाएगा, क्योंकि तुम डर रहे हो, तुम डर रहे हो। तुम्हारे पास जो रिसोर्सेज है ना, तुम उसको नहीं सोचोगे कि यार मेरे पास, मेरे पास तो एनसीईआरटी बुक है, मेरे पास भाई इस बंदे ने, टूरिज्म वाले बंदे ने इतनी सारी चीज़ें दे दी, अब तो मेरे को किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं। तुम सोचोगे यार भाई मेरे को दे देना, कमेंट बॉक्स में उसके लिए भाई दे देना। क्यों भीख मांग रहे हो तुम? भीख मांगने के लिए आए हो? पहले बताओ मेरे को। भीख मत मांगो, तुम लोग राजा हो, हम लोग तुम्हारे लिए काम कर रहे हैं, सच बता रहा हूँ। तुम भीख मत मांगना किसी के कमेंट बॉक्स में, भीख मत मांगना यार भाई, ये सब हरकतें मत करो। दे रहा है दे, नहीं तो निकल भाई, मेरे पास भाई है, हाँ मेरा दोस्त है, मेरा यार है, मेरा कोई भी है, मैं उससे देख लूँगा। तुम मत मांगना किसी से भीख, ठीक है। और डरना बिल्कुल मत, डर का फ़ायदा उठाया जाएगा इस टाइम पे, बहुत पैसे तुम्हारे खर्चे हो जाएंगे। डरना मत, भीख मत मांगना किसी से। वाईटी पे क्विज और प्रैक्टिस पेपर सॉल्व करा रहे हैं, मत देखना, टाइम वेस्टिंग है भाई, सच बता रहा हूँ। क्विज हो गया, मेंटी क्विज चल रही है, क्या होगा मेंटी क्विज से? कुछ नहीं होता। मेंटी क्विज में जो क्वेश्चन है ना वो तुम्हारे भाई मुझे भी नहीं लगता कि आएंगे भी कभी। तुम आकर के चेक कर लेना, मिला करके देख लेना, कुछ नहीं होता उससे फ़ायदा। तुम्हारी एनसीईआरटी ही तुम्हारी राजा है, तुम्हारी एनसीईआरटी ही तुम्हारी भगवान है, तुम उसी को अच्छे से कर लोगे, तुम्हारे लिए बहुत है, ठीक है। ये मैंने बता दिया। उस हाँ लाइव मत देखना, उसकी जगह रिकॉर्डेड अगर हो जाए लाइव के बाद तो उसको देख सकते हो। अगर तुम्हें लगता है किसी का लाइव इंपॉर्टेंट है तो लाइव कंप्लीट होने के बाद जब रिकॉर्डेड चल रहा हो उस टाइम पे देख लोगे तो ठीक है, ठीक है। और जो अस-, असली बंदे हैं, जो असली टीचर हैं, वो तुम्हें लाइव ना सुबह नहीं देंगे कि अभी तुम्हारे 2 घंटे बाद एग्जाम है, वो अभी लाइव रखें। वो सिर्फ काम कर रहे हैं, पैसा कमा रहे हैं। जो अ-, असली टीचर है वो तुम्हें 1-2 दिन पहले डाल देगा, जिससे तुम आराम से उसको रिकॉर्डेड में भी रिपीट करके देख सको। वो असली टीचर है मेरे भाई, ठीक है। इससे तुम्हारा टाइम बचेगा और साइंस में तुम अच्छे मार्क को स्कोर करके आ जाओगे अगर तुम इतनी सारी चीज़ों को अच्छे से फॉलो कर लेते हो। यहाँ पर तुम्हारा सारा का सारा साइंस का सिलेबस जो है वो कंप्लीट होता है। तो अगर तुम्हें ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दो, वीडियो को शेयर कर दो अपने दोस्तों।